क्या हाल चल रहे हैं क्रिप्टो के, बिटकॉइन के, बात करेंगे। संडे नाइट आ चुकी है और संडे नाइट आना मतलब कुछ ही घंटों का अब यहाँ पे फैसला हो जाएगा कुछ ही घंटों में, यानी सुबह फाइव थर्टी एम के ऊपर क्या फैसला हो जाएगा, वीकली कैंडल क्लोजिंग हो जाएगी। इस वीक का हाल पूरा यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। और अभी जो बिटकॉइन के लेवल हैं वो सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर पे मेंटेन है। Sixty nine thousand eight hundred dollar का हाई लगाए हैं, सत्तर हज़ार ऑलरेडी बिटकॉइन ने दिखाया हुआ है हमको, ठीक है। तो नेक्स्ट वीक बड़ा इंपॉर्टेंट वीक है, बारह मार्च की डेट है, कल ग्यारह मार्च है, परसों सीपीआई नंबर आने वाले हैं। और मार्च का मतलब जो नेक्स्ट वीक है उसका पहले दिन पे नहीं जाएंगे। अगर पहले दिन डंप आता है, जैसा आप देखते हो वीक के कुछ स्टार्टिंग के घंटे डंप वाले होते हैं, रात में पंप आ जाता है फिर, है ना। तो स्टार्टिंग कैसी रहेगी नए वीक की, ये देखना ज़रूरी है। और जब तक सीपीआई नंबर्स नहीं आते तब तक मार्केट वॉलेटाइल रह सकता है, ठीक है। तो अलर्ट रहिएगा, जो भी सीपीआई डेटा आएगा, सीपीआई नंबर्स आएंगे, वो सबसे पहले आपको Telegram Channel पे मिलेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन ज़रूर से ज़रूर कीजिए। सबसे पहले बात करेंगे अच्छी न्यूज़ के बारे में, गुड न्यूज़ के बारे में, और ये आ रही है billionaire hedge fund investor Bill Ackman की तरफ से। बिल एकमैन एक बिलियनेयर है और एक बिलियनेयर का यहाँ पे बिटकॉइन को लेके स्टेटमेंट सुनिए क्या आ रहा है। Bill Ackman suggest bitcoin could go to infinity. समझ रहे हैं क्या कहा है, bitcoin could go to infinity. जैसा सिम्पसन्स के प्रेडिक्शन भी रहे हैं इन्फिनिटी तक, और चल ही रहा है अभी तक तो इन्फिनिटी ही चल रहा है बिटकॉइन का, क्योंकि जब आया था कुछ भी वैल्यू नहीं थी, और आज बिटकॉइन सत्तर हज़ार डॉलर के हाई लगा चुका है, बढ़ रहा है, ठीक है। And collapse the economy if demand continues to rise. अगर बिटकॉइन की डिमांड ऐसे ही बढ़ती रही तो इकोनॉमी को भी कोलैप्स कर सकता है बिटकॉइन। और may I should buy some bitcoin, ये कहना है बिल एकमैन, एक बिलियनर। सुनिए क्या कह रहा है बिटकॉइन को लेके कि bitcoin could go to infinity. कितना पॉजिटिव स्टेटमेंट है, रवैया है बड़े बड़े बिलियनर्स का बिटकॉइन को लेके। ये सुपर गुड न्यूज़ है, सुपर बुलिश गुड न्यूज़, इसको हम उस कैटेगरी में रखेंगे। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे कुछ floki inu की तरफ से। टॉप फिफ्टी के करीब floki inu चल रहा है, मतलब फिफ्टी में आने को बेताब है। और Floki is trending on coin market cap as the world most popular cryptocurrency at the moment. बिल्कुल प्राइस में इतना ज़बरदस्त उछाल है, आठ सौ परसेंट इसकी कीमतें बढ़ी हैं एक महीने में। तो ट्रेंड होना ये कोई नौ मतलब बिल्कुल जब इतना प्राइस बढ़ेगा, इतनी हाइप चलेगी तो कॉइन ट्रेंड होगा, लेकिन आपको थोड़ा सा यहाँ पे फोमो से बचना पड़ेगा। ये ट्रेंडिंग कुछ टोकन्स हैं, Floki Inu नंबर वन पे, पेपे, अगर हम मीम कॉइन Shiba Inu है, सबसे पहले तीन मीम कॉइन दिखेंगे आपको, उसके बाद बिटकॉइन है, उसके बाद ए आर है। आप देख रहे हैं पिछले कुछ दिनों में वर्ल्ड कॉइन की कीमतें दो डॉलर से ग्यारह बारह डॉलर की रेंज में आ गई हैं और प्रेडिक्शन ऑलरेडी हिट हो चुका है। तो वर्ल्ड कॉइन क्या कर रहा है यहाँ? वर्ल्ड कॉइन जब मार्केट में आया था सेंटीमेंट नेगेटिव लेके आया था, लेकिन रिजल्ट आज की डेट में पॉजिटिव बने हुए हैं, प्राइस तो बढ़ ही रहा है। और world coin introduce complaint against operation ban in Spain. तो यहाँ पे क्या जो है इंट्रोड्यूस किया है कि complaint against the action of the A P A E P D और the personal data protection agency in Spain. ठीक है, तो कुछ इस तरह का मूवमेंट वर्ल्ड कॉइन की तरफ से इस टाइम पे चल रहा है स्पेन के अंदर। एक ऐसी कंट्री जहां पे बिटकॉइन लीगल है, जी हाँ लीगल टेंडर है, और वो है एल सल्वाडोर। एल सल्वाडोर के पास भी बिटकॉइन है। जब कंट्री में ही लीगल है तो भैया बिटकॉइन तो होंगे, ऑब्वियस सी बात है। और El Salvador goes big on bitcoin, मतलब El Salvador up 74 million dollar on their bitcoin holdings. तो 74 मिलियन डॉलर इस टाइम पे मामला ऊपर चल रहा है एल सल्वाडोर का अपनी बिटकॉइन होल्डिंग्स को लेके। तो इससे अच्छी भी यहाँ पे तो इससे अच्छी भी क्या ही न्यूज़ होगी कि ब्लैक रॉक, क्योंकि अगर आप देखेंगे बिटकॉइन होल्डिंग 1,93,000 की है माइक्रो स्ट्रेटजी की, और ब्लैक ईटीएफ के अंदर बहुत सारे ईटीएफ हैं, लेकिन लीडर है ब्लैक रॉक, और BlackRock goes big on bitcoin. BlackRock hold more bitcoin than MicroStrategy. तो माइक्रो स्ट्रेटजी से भी ज़्यादा बिटकॉइन होल्ड करता है ब्लैक रॉक, ये एक बहुत बड़ी। नेक्स्ट अपडेट है चेन लिंक को लेके। अगर मैं जहां तक बात करूं, एक स्ट्रॉन्ग क्रिप्टो बन के उभरी है, बीस डॉलर के आसपास टारगेट हिट किए हैं, और चेन लिंक का ये हाल है कि 4.2 मिलियन यानी 42 लाख लिंक 83 मिलियन डॉलर के transfer from unknown wallet to unknown wallet. ठीक है, तो आज है संडे नाइट, और संडे नाइट को क्या हो रहा है, एक्सआरपी के भी मूवमेंट हुए हैं। जहां 42 लाख चेन लिंक निकले हैं, वहां 18 मिलियन एक्सआरपी भी निकले हैं। एक्सआरपी की जहां तक बात करते हैं, एक अंडर वैल्यू क्रिप्टो अभी भी बना हुआ है और 11 मिलियन डॉलर की क्रिप्टो है एक्सआरपी, ट्रांसफर होते हैं from Binance to unknown wallet. Next update है यहाँ पे आ, मार्केट का क्या हाल है। ठीक है, अगर हम टॉप टेन cryptocurrencies की बात करें, थोड़ा संडे का टाइम है, नया वीक शुरू हो रहा है कल से, तो मार्केट कैप 2.6 ट्रिलियन डॉलर का बना हुआ है, जो कि अच्छा नंबर है, बढ़ रहा है। और जल्दी जिस तरह की चाल, जिस तरह के तेवर बिटकॉइन के हैं, तीन ट्रिलियन डॉलर जो हिट नहीं हो पाया था पिछली बार, इस बार तीन ट्रिलियन के बैरियर फटाफट टूटने वाले हैं। ठीक है, बिटकॉइन है 1.36 ट्रिलियन डॉलर के साथ, इथीरियम है 468 बिलियन डॉलर के साथ, यूएसडीटी जो मार्केट का बड़ा स्टेबल कॉइन है वो भी अकेला 100 बिलियन डॉलर पार पहुंच चुका है, 102 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप और 19 और 24 का डिस्टेंस लेके बैठे हैं यहाँ पे, मतलब <laughs> इतना सा फ़र्क है 5 बिलियन डॉलर का। और कभी भी पिक्चर, ये वाली जो पिक्चर है ये यहाँ तक पहुँच सकती है, ठीक है। अब वो कब होगा, इस वीक, नेक्स्ट वीक होगा, क्योंकि कल नया वीक शुरू हो रहा है, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ हलचल शिबा इनु में देखने को मिल सकती है अगले हफ्ते। तो सबसे पहले थोड़ा सा सीपीआई नंबर का वेट कीजिएगा और अलर्ट रहिएगा, वॉलेटिलिटी रहेगी। एक तो पहले ही floki inu की कीमतें 800% बढ़ चुकी हैं और ऐसे में नया वीक शुरू होने से पहले ले आया एक और बड़ा सर, एक और बड़ा अपडेट। 3.2 मिलियन डॉलर के जो हैं floki inu बर्न हुए हैं over the last week through strong utility demand. और आप देखो 190 बिलियन अभी रिसेंटली किए थे, हर अपडेट के बाद प्राइस सर्ज हो रहे हैं और ये 3.2 मिलियन डॉलर के जो हैं फ्लॉकी बर्न किए कितने हैं। And the a week after we announced that 1.1 million dollar, uh, one, one, one point one million dollar in Floki token was burned. और यहाँ पे क्या हुआ है, 14 बिलियन टोकन्स हैं, वो 190 हुए थे, ये 14 है, ठीक है। लेकिन हाँ, बर्निंग हो रही है और कहीं ना कहीं डिमांड थी कम्युनिटी की, तो फ्लॉकी उसको सुन रहा है और बर्न कर रहा है अपने टोकन्स की, तो कम्युनिटी की सुनना भी ज़रूरी है। तो एक अच्छा अपडेट यहाँ पे बर्निंग का, ठीक है। कितने टोकन्स हैं, 14 बिलियन टोकन्स हैं 3.2 मिलियन डॉलर के। नेक्स्ट अपडेट है ताज़ा खबर। जी हाँ, ताज़ा खबर आ रही है अभी अभी, किसको लेके, पेपे को लेके। इन जस्ट 2 वीक्स, क्योंकि 2 हफ्ते में पेपे की कीमतें ऑलमोस्ट 15-20 दिन ही हुए हैं, 800% से ऊपर बढ़ गया है। तो this trader made 8.1 million dollar, 431% का return on Pepe. This trader deposit 196 billion Pepe, 1.7 million dollar के to Binance for 4 profit 4 hour ago and with 1 trillion, trillion Pepe और 8.3 मिलियन डॉलर के लेफ्ट हैं। और ही withdrew 1.1 trillion Pepe cost 1.8 million dollar from Binance before the price of Pepe increase. तो ट्रेडर ने भैया 8 मिलियन डॉलर, यानी 8, अगर आप यूँ समझ लीजिए बहुत बड़ा नंबर है, आ, बहुत करोड़ों का प्रॉफिट यहाँ पे बना लिया इस ट्रेडर ने। 8 मिलियन डॉलर बहुत बड़ी रकम होती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे शिबा इनु के बारे में। और शिबा इनु की जो हम 24 घंटे की रिपोर्ट देखें तो surging activity with a staggering 3.7 trillion Shiba Inu token Transfer in various transaction over the 24 hour period. पिछले 24 घंटे में वेल्स की हलचल मूव बड़ी ज़्यादा है शिबा इनू को लेके। जो बड़े बड़े मार्केट के प्लेयर्स हैं, शिबा इनू के होल्डर्स हैं, लवर्स हैं, वेल्स कह लीजिए, क्योंकि 3.7 ट्रिलियन शिब टोकन ट्रांसफ़र हुए हैं various transactions over the last 24 hour period. ठीक है, नया वीक शुरू हो रहा है कल से, तो उम्मीद है कुछ हलचल दिखेगी शिबा इनू के प्राइस में। तो जहां शिबा इनू के एक तरफ 3.7 ट्रिलियन शिबा इनू मूव हुए हैं, हलचल हुई है 24 घंटे में, वहीं दूसरी तरफ शिबा इनू का बर्न रेट बढ़ रहा है नाम नाम का। देखो नाम नाम का ही कहेंगे क्योंकि 6478% बर्न रेट बढ़ा, यानी बर्निंग ज़्यादा हुई है पिछले 24 घंटे में, जो पहले हो रही थी उससे ज़्यादा। लेकिन जितनी भी ज़्यादा हो रही है वो भी कम है, बहुत कम है और स्पीड बहुत स्लो है। तो जब तक स्पीड नहीं बढ़ेगी बर्निंग की, उम्मीद है शिबा इनू की टीम कुछ ना कुछ बड़ा यहाँ पे प्लान कर रही होगी कुछ बर्निंग को लेके, क्या किया जाए सिनेरियोज है ना, क्योंकि करना तो पड़ेगा। अब नहीं करेंगे तो देर सवेर करेंगे, लेकिन अगर नहीं किया तो सप्लाई कम होने ही नहीं वाली, जिस तरह की चाल शिबा इनू की। क्योंकि जब से 3 साल हो गए कोई बड़ी बर्निंग या बड़े अमाउंट में टोकन्स एक साल में भी नहीं निकल पाए शिबा इनू के, है ना। तो ये थोड़ा एक ड्रॉबैक है यहाँ पे। और शिबा इनू का बर्न रेट बढ़ा है 6478%। तो लास्ट एंड फाइनल अपडेट भी यही है कि 6000 तो बढ़ा है, लेकिन उससे पहले 15000 के भी नंबर दिखे हैं, मतलब कंटिन्यू यहाँ पे बर्निंग के नंबर सर्ज हुए हैं। तो शिबा इनू का बर्न रेट सौ और fifteen thousand six hundred percent as shib team torches shib. तो ठीक है, जो भी बर्निंग हो रही है पहले से बर्न रेट बढ़ा ज़रूर है, लेकिन हमारे हिसाब से तो बर्निंग कम है और ये कम्युनिटी भी जानती है। ठीक है, तो आगे जो अपडेट रहेंगे वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। किसी भी क्रिप्टो में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। बिना रिसर्च के कोई भी क्रिप्टो परचेज ना करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक मिलेंगे, ज्वाइन नहीं किया तो कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।